नमस्कार दोस्तों, आज के वीडियो में मैं करने वाला हूँ lupin limited share का टेक्निकल एनालिसिस। और दोस्तों हम देखेंगे कि इस शेयर में एक धमाकेदार तेज़ी कब आएगी, इस स्टॉक में हमारे बेस्ट बाइंग लेवल्स कौन से रहेंगे और अंत में हम ये डिस्कस करेंगे कि ये शेयर हमें शॉर्ट टर्म में कौन से टारगेट्स अचीव करता हुआ दिखाई दे सकता है। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले अगर बात आती है lupin share में हमारे ट्रेंड की, तो यहाँ पर दोस्तों आप देख सकते हो ये शेयर अभी लगातार हमें एक डाउन ट्रेंड में दिखाई दे रहा है और इस रेंज में ये शेयर फंसा हुआ है और इसी के साथ ये शेयर लगातार डाउन ट्रेंड में जा रहा है। दोस्तों अगर हम बात करते हैं आज के ट्रेडिंग सेशन की, तो आज के दिन इस शेयर में हमें एक अच्छी तेज़ी देखने को मिली थी। और दोस्तों आज जो इस शेयर में कैंडल जनरेट हुआ है, ये कैंडल एक बुलिश कैंडल है। दोस्तों साथ ही साथ आज के दिन इस शेयर ने अपना 882 का रेजिस्टेंस भी ब्रेक किया है। तो दोस्तों ये जो लेवल था, ये लेवल एक रेजिस्टेंस था, पर इस शेयर ने इसको ब्रेक कर दिया है, इसलिए अब 882 का लेवल इस शेयर के लिए एक सपोर्ट का काम करेगा। दोस्तों उसके बाद अगर बात आती है इस शेयर में नए रेजिस्टेंस की, तो यहाँ पर आप देख सकते हो ये वाला जो ट्रेंड लाइन है, ये ट्रेंड लाइन एक इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस है, क्योंकि दोस्तों यहाँ पर आप देखो ये शेयर लगातार इसी ट्रेंड लाइन पे रेजिस्टेंस फेस कर रहा है। तो चांसेस है कि ये शेयर वापस से जब इधर आएगा तो रेजिस्टेंस फेस करेगा। तो हम यहाँ पर कह सकते हैं कि 932 का लेवल इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस लेवल है। दोस्तों आइए अब हम अप्लाई करते हैं इस शेयर में कुछ इंपॉर्टेंट इंडिकेटर्स और देखते हैं कि ये इंडिकेटर्स हमें क्या सिग्नल दे रहे हैं। तो यहाँ पर मैं दो इंपॉर्टेंट इंडिकेटर को लगा चुका हूँ। यहाँ पर दोस्तों आप देख सकते हो कि इस शेयर में MACD indicator में हमें लगातार नेगेटिव हिस्टोग्राम जनरेट होते हुए दिखाई दिए हैं, पर दोस्तों यहाँ पर हमें MACD का एक बुलिश क्रॉसओवर जल्दी देखने को मिल सकता है, तो ये एक अच्छी चीज़ है। और दोस्तों अगर हम बात करते हैं RSI की, तो यहाँ पर आप देखो RSI लगातार एक रेंज में फंस चुका है। तो यहाँ पर दोस्तों अगर RSI का भी हमें एक अच्छा सा ब्रेकआउट देखने को मिलता है तो इस शेयर में हमें एक अच्छी तेज़ी देखने को मिलेगी। तो दोस्तों यहाँ पर हम कह सकते हैं दोनों इंडिकेटर अभी तो थोड़े से नेगेटिव है, पर जल्दी दोनों इंडिकेटर पॉजिटिव हो सकते हैं। दोस्तों आइए अब हम देखते हैं कि इस शेयर में मैं कब बाइंग करूँगा। तो अगर बात आती है खरीदारी करने की, तो यहाँ पर आप इस शेयर को करंट मार्केट प्राइस पे बाय कर सकते हो, क्योंकि इस शेयर का एक अच्छा सा ब्रेकआउट आज ही हुआ है। तो दोस्तों जो मेरा सबसे पहला टारगेट रहेगा इस शेयर में वो रहेगा 932 का लेवल। दोस्तों अगर ये शेयर 932 के ऊपर जाता है तो इस शेयर में हमें और तेज़ी देखने को मिलेगी। और उसके बाद दोस्तों ये शेयर हमें 1100 रुपीज़ से लेके 1300 तक के टारगेट्स अचीव करता हुआ दिखाई दे सकता है। तो दोस्तों आज की वीडियो के लिए बस इतना ही। वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना। इस शेयर में मेरी कोई भी बाय सेल या होल्ड की सलाह नहीं है, क्योंकि ये वीडियो एक एजुकेशनल वीडियो है। धन्यवाद।